नमस्कार, मेरा नाम pawan Kakoria और आप देख रहे हैं think of Kakoria. मैं एजुकेशन, मोटिवेशनल और नॉलेज के लिए वीडियो लेके आता रहता हूँ। आज मैं Malta पे लेके आया हूँ। Malta tourist visa से वर्क वीज़ा में कैसे कन्वर्ट कराएं, तो कुछ पॉइंट्स हैं, कैसे आप जाएंगे, कौन जा सकता है, ये सब बातें आज हम डिस्कस करेंगे। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे और कैसे टूरिस्ट वीज़ा को वर्क वीज़ा में कन्वर्ट कराएंगे। मात्र एक या दो कंट्री ऐसी हैं जो पूरे वर्ल्ड में टूरिस्ट वीज़ा को वर्क वीज़ा में कन्वर्ट कर देती हैं। उनमें से एक कंट्री है Malta, दूसरी है पुर्तगाल। पुर्तगाल भी बोलते हैं, पुर्तगाल भी बोलते हैं। तो हम आज Malta पे डिस्कस करते हैं। जैसे हमारे देश का अंडमान निकोबार है, ये हमारे देश की एक यूनियन टेरिटरी है। Malta ऐसे ही Europe में है, जो एक द्वीप ही है, अंडमान निकोबार की तरह चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, लेकिन यह अपने आप में एक कंट्री है, ये किसी की अंडर में नहीं आता है, ये Europe की एक कंट्री है। अगर आप Europe में जाना चाहते हैं, Malta या किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं, तो आप Schengen visa लें। सेंगन वीज़े से आप एक कंट्री का वीज़ा लेके और उस कंट्री से दूसरी कंट्री, तीसरी कंट्री आप ऐसे घूम सकते हैं। यानी कि 28 कंट्रियां हैं, एक वीज़ा लगने से आप वो 28 कंट्रियों की विजिट कर सकते हैं, उन पे घूम सकते हैं। तो आप Schengen visa लें। अब बात आती है कि Schengen visa कौन सी कंट्री का लें कि जिसके थ्रू हम Malta जाएं। हम डायरेक्ट Malta भी जा सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट Malta ना जाकर सबसे अच्छा होगा आप किसी सेंगन बड़ी, क्योंकि Malta आपको 4-5 दिन का वीज़ा मिल जाएगा कि Malta डायरेक्ट जाएंगे, 4-5 दिन में वापसी आ जाना होगा। और आपको वीज़ा चाहिए कम से कम महीने का, नहीं तो 20 दिन का कम से कम चाहिए आपको टाइम वहाँ, टूरिस्ट वीज़े का टाइम। ऐसी ऐसे आप वीज़ा लगवाएं, रीज़न देना पड़ेगा आप किस पर्पज़ से जाना चाहते हैं, ऐसा ठोस रीज़न दें कि ताकि आपको ज़्यादा दिन के लिए वीज़ा मिल जाए। अब बहुत सारी कंट्री हैं उसके नियर बाई, आप जर्मनी से Malta जा सकते हैं, जर्मनी का Schengen visa लें, या या आप इटली का Schengen visa लें फिर Malta जाएं, या या आप नीदरलैंड का Schengen visa लें फिर Malta जाएं, या रोमेनिया का Schengen visa लें फिर Malta जाएं, चेक रिपब्लिक का वीज़ा लें और फिर Malta जाएं। तो ये आप पे डिपेंड करता है आप konsa visa लेंगे। बहुत सारे लोग नीदरलैंड से Malta जाते हैं, बहुत सारे इटली से जाते हैं। जर्मनी से आप Malta ना जाएं, जर्मनी और नीदरलैंड बहुत कम वीज़ा अप्रूव करती हैं। तो आप रोमेनिया से, चेक रिपब्लिकन से, इनसे जाने की ज़्यादा कोशिश करें, आपको ज़्यादा दिन का भी वीज़ा मिल जाएगा और इजली भी मिल जाएगा, जहाँ तक मेरा मानना है। आप इटली से भी जा सकते हैं, इटली का भी मिल जाता है और नीदरलैंड का मिल जाता है। जर्मनी की ज़्यादा कोशिश ना करें।
अब बात आती है, ये तो हमने बताया कौन सी कंट्री होके आप जाएं और कौन सा वीज़ा लें, ये भी बता दिया कि आप Schengen visa लें, Tourist Visa, Schengen visa लें। अब बात आती है हमें किसके लिए क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट होगी कि हमें वीज़ा मिल जाएगा। स्टूडेंट के लिए क्या रिक्वायरमेंट होगी, बिजनेस पर्सन के लिए क्या, सेल्फ एम्प्लॉय जो होते हैं उनके लिए क्या रिक्वायरमेंट होगी, फार्मर के लिए क्या होगी। हम सभी की जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट है वो डिटेल से डिस्कस करेंगे। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप जैसे ये पूरा फॉलो करेंगे तो आपको Malta जाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंडियंस Malta जाते हैं और Malta में रिक्वायरमेंट है। Malta पूरा टूरिस्ट से चलता है और वहाँ जो वर्क वीजे पे जाते हैं उनसे वहाँ जो काम होता है वो यहाँ से गए हुए वर्कर्स के थ्रू ही वहाँ की इकोनॉमी चलती है और ये ऐसे ही होता है सारा कुछ। तो अब बात आती है कि स्टूडेंट के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे। तो कोई स्टूडेंट के लिए उसके जितने सर्टिफिकेट है एजुकेशन के वो सब लगाने होंगे, यूनिवर्सिटी, स्कूल या फिर उसकी कॉलेज के जो जहाँ से उसने एजुकेशन प्राप्त की है वहाँ का गुड स्टूडेंट जो सर्टिफिकेट है वो लगाना पड़ेगा, यानी कि करेक्टर सर्टिफिकेट। ऐसे ही आपको पुलिस स्टेशन से भी अपना करेक्टर सर्टिफिकेट लेना होगा और आप ये दिखाएंगे कि मेरी छुट्टियां पड़ी हुई हैं, मेरी हॉलीडे चल रहे हैं और मैं हॉलीडे Europe में बिताना चाहता हूँ। उसमें आपको हॉलीडे के लिए हॉलीडे अप्रूवल लेटर लेना होगा और वो सब आपको अपने वीज़े के साथ लगाने होंगे जिससे कि आपका वीज़ा अप्रूव हो जाए। अब बात आती है सैलरीड पर्सन की, कि सैलरीड पर्सन जो एम्प्लॉय है वो अपना वीज़ा कैसे लगाए, उसको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट होगी। थ्री ईयर की आईटीआर कंपलसरी है, सैलरी स्लिप सिक्स मंथ की, वन ईयर की या सिक्स मंथ की वो आपसे आपकी बैंक स्टेटमेंट लेंगे जिसकी आपकी सैलरी आती है। आपकी सैलरी तकरीबन सात लाख आठ लाख के आसपास हो तो आपको चांस बनेगा visitor visa लगने का। और आपके अकाउंट में चार पाँच लाख छः लाख के आसपास फंड हो जिससे कि आप वहाँ जाएंगे कंट्री में, जाके आप वहाँ खर्च कर सकते हैं और वो आपके पास अकाउंटिंग फंड होना चाहिए। ये तो आपकी एम्प्लॉय की बात होगी। अब बात आती है बिजनेस पर्सन या सेल्फ एम्प्लॉयड की, जो अपना खुद का बिजनेस कर रहा है या अपना व्यापार कर रहा है, वो कैसे यूरोपियन कंट्री जा सकता है, Schengen visa लगवा सकता है, कैसे Malta जा सकता है।
उसके लिए जीएसटी करंट अकाउंट होना चाहिए और करंट अकाउंट के थ्रू ही उसका टर्नओवर, जो सेल का टर्नओवर होता है उसका लेन देन जो पैसे का जो होता है वो करंट अकाउंट के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, तो उसमें उसका टर्नओवर शो होगा। और उसकी जो नेट प्रॉफिट यानी कि उसकी जो आईटीआर होगी वो पाँच छः सात आठ लाख रुपए के आसपास हो। वो लास्ट वाली आईटीआर आठ लाख रुपए के आसपास हो और शुरू वाली आईटीआर छः सात भी हो तो भी चलेगा, बाकी दो आईटीआर तो लास्ट वाली आईटीआर तो आठ पे ही हो, कोशिश करें तो वो अदर कंट्री जा सकता है। और उसका चार से छः लाख के बीच अकाउंटिंग फंड हो उसके अकाउंट में हो, जो वो अपने टूरिस्ट जो प्लेस जा रहा है, जहाँ जहाँ वो जा रहा है वहाँ खर्च कर सके। ये बिजनेस सेल्फ एम्प्लॉयड की बात आती है। अब बात आती है फार्मर। एक फार्मर कैसे अदर कंट्री जा सकता है, कैसे अपना वीज़ा लगवा सकता है। फार्मर को अपनी एग्रीकल्चर लैंड दिखानी होगी कि मेरे पास ये भूमि है, उसके नाम पे होनी चाहिए, और उसकी वो आईटीआर फाइल करता हो, जो वो अपनी फसल बेचता है और उसका जो पैसा आता है वो एग्रीकल्चर की वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरे, उसकी रिटर्न भी सात आठ लाख दस लाख रुपए तक की हो, तो वो अपनी जो भी प्रॉपर्टी है वो शो करे, अपनी अकाउंट स्टेटमेंट शो करे, अपनी एग्रीकल्चर का जो भी प्रॉफिट आ रहा है, जो इनकम टैक्स रिटर्न है वो अपना शेयर करे, तो वो भी अदर कंट्री जा सकता है। अब बात आती है Tourist Visa लगने का खर्चा क्या आएगा। देखो इसमें कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं है, आप खुद थोड़ी सी मेहनत करें, वीएफएस जाएं, अपना वीज़ा लगाएं, इसमें आपका आठ दस हज़ार रुपये का मात्र खर्चा होगा और आपका वीज़ा लग जाएगा। बस ये सब चीज़ें डॉक्यूमेंट्स आप कंप्लीट कर लें, आपको ही करने होंगे और कोई नहीं करेगा। आप तैयारी करना शुरू कर दें अभी से तो आप डेफिनेटली Malta जा सकते हैं। हाँ, अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है तो आपका वीज़ा डेफिनेटली लग जाएगा। अगर आपकी कहीं पे भी अदर कंट्री में ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, फ्रेश वीज़ा है, तो भी चांस बनते हैं, ऐसी बात नहीं है वीज़े नहीं लगते, फ्रेश वीज़े भी बहुत ज़्यादा लगते हैं। अगर आपका ट्रैवल हिस्ट्री है तो आपका डेफिनेटली लग जाएगा, श्योरली लग जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये आप मान लें कि आपका वीज़ा लग जाएगा। आगे हम बताएंगे कैसे वहाँ पे जाने के बाद क्या प्रोसेस होगा जिससे आप visitor visa या Tourist Visa को work visa में कन्वर्ट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।